हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बनाएँगे एक बहुत ही खूबसूरत सा और ब्यूटीफुल Palazzo Pant Design. आप इस डिज़ाइन को अपनी स्लीव प्लाजो दोनों के ऊपर बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने अपने प्लाजो में से एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और इसकी उल्टी साइड में मैंने कैनवास पेपर चिपका दिया है प्रेस से। इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और लंबाई मैंने अपनी मोहरी के बराबर ली है। अब डिज़ाइन बनाने के लिए इस तरह की हमने फैब्रिक पट्टी तैयार कर लेनी है। मैंने ये पहले से ही तैयार कर ली है। अब इस कपड़े की चौड़ाई के बराबर हम इनकी लंबाई रखेंगे और इस तरीके से कट कर लेंगे। अगर आपको इस तरह की पट्टी बनाना नहीं आता है तो पट्टी बनाने की वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हम इनको इस कपड़े के ऊपर अटैच करेंगे। तो इसमें मैंने बीच सेंटर में एक सीधी मार्किंग की है। अब जो हमने बीच सेंटर में मार्किंग की है उस मार्किंग के ऊपर हमको सिलाई लगाना है और इस तरह से पट्टियों को रखते जाना है। ध्यान रहे पट्टी आपकी कपड़े की दोनों साइड में बराबर रहनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक साइड में कपड़े के अंदर चली जाए और एक साइड में बाहर निकल जाए, नहीं तो फिर आपका डिजाइन बिगड़ जाएगा। बस इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा पट्टी है वो कपड़े से बाहर निकलेगी, लेकिन दोनों साइड में बराबर आनी ज़रूरी है। तो इस तरह से रखते हुए हमने बीच सेंटर में इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये मैंने सिलाई लगा ली। अब देखिए एक साइड से पट्टियों को हम ऐसे मोड़ेंगे, उल्टा कर देंगे। बस ऐसे पकड़ना है और ऐसे पट्टी को उल्टा मोड़ देना है। ऐसे मोड़ते हुए हम इस साइड पे सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ ऐसे बनता जाएगा। बहुत ही आसान है, लेकिन बनने के बाद में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। मैं आपको बनाकर पहन के भी दिखाऊंगी कि पहनने के बाद में ये डिज़ाइन कैसा दिखता है। तो बस इसी तरह से सारी पट्टियाँ हमने मोड़ लेनी है। तो ये हमने एक साइड से पट्टियों को मोड़ते हुए सिलाई लगा ली है। अब इसी तरह से हम दूसरी साइड से पट्टियों को मोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे। बस ऐसे ही हमको पट्टी ऐसे उल्टी कर देनी है और यहाँ पर भी किनारी पे सिलाई लगा लेनी है। सेम तरीके से हम ये साइड भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये लीजिए हमने दूसरी साइड को भी कंप्लीट कर लिया है। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके से बन जाता है। अब इसको हम अपने प्लाजो के ऊपर अटैच करेंगे। तो ये मैंने अपना प्लाजो लिया है, ये इसकी सीधी साइड है, तो डिज़ाइन को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे और यहाँ पे हम इस सिलाई को दबाते हुए इस पे सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने सिलाई लगाई। अब इसको हम ऐसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद में हम इस पे यहाँ पे फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे।
तो ये हमारी फिनिशिंग वाली सिलाई लग चुकी है। अब हम इसकी नीचे वाली साइड को रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने ये फैब्रिक पट्टी ली है। इसकी चौड़ाई मैंने लगभग ढाई इंच रखी है, ये आप देख सकते हैं। और इसकी उल्टी साइड में भी मैंने कैनवास पेपर चिपका लिया है प्रेस से। इसको हम ऐसे रखेंगे और जो हमने पट्टियों को उलटते हुए सिलाई लगाई थी, उसी सिलाई के ऊपर हम ये वाली सिलाई लगा के रेडी करेंगे। अब हम इसको ऐसे सीधा करेंगे और नाखून की मदद से इसको अच्छे से फिनिश कर लेंगे। इसके बाद में हम आधा इंच की दूरी पे मार्किंग करेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मैं आधा इंच की दूरी पे निशान लगा रही हूँ। इस तरह से आधा इंच की दूरी पे निशान लगा के हम इस लाइन को सीधी कर देंगे। तो ये मैंने लाइन सीधी कर दी है। अब हमने यहाँ पर भी डिज़ाइन बनाना है, तो इसके लिए हमने और फैब्रिक पट्टी बना के तैयार कर लेनी है। तो ये मैंने सवा दो इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और लंबाई मैंने लगभग इसकी एक मीटर रखी है। लंबाई आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं क्योंकि हमने इसमें से छोटे-छोटे पीस बना के तैयार करने हैं। इसकी खुले वाली साइड पे हम सिलाई लगाएंगे और फिर हम इसको सुई धागे की मदद से सीधी कर देंगे। तो ये बड़ी आसानी से सीधी हो जाती है। आप चाहें तो कोई भी पतली नुकीली चीज़ से भी इसको सीधी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान देना है, जैसे हमने ये वाली पट्टी बनाई है ऐसे ही मैंने पतली वाली पट्टी बनाई थी जो हमने पहले डिज़ाइन में लगाई है। इसकी चौड़ाई थोड़ी मैंने ज़्यादा रखी है और उनकी चौड़ाई मैंने कम रखी थी। इसकी सिलाई को हम बीच सेंटर में करते हुए इस पर प्रेस करेंगे तो प्रेस करने से ये इस तरीके से जम जाती है। अब हम इसमें से दो दो इंच के पीस कट करेंगे और जो हमने पतली पट्टी बनाई उनकी सिलाई हमने एक ही साइड में रखी थी, तो इसकी सिलाई हमने नीचे की तरफ बीच सेंटर में करनी है और उसकी सिलाई हमने साइड में ही रखनी है। बस आपको ऐसे ही ये दोनों तरह की पट्टी बना के तैयार कर लेनी है। तो ये मैंने दो दो इंच के पीस कट कर लिए हैं। अब इनको हम अपनी इस डिज़ाइन के ऊपर अटैच करेंगे। तो देखिए, जो हमने यहाँ पर आधा इंच की दूरी पे ये मार्किंग की है, यहाँ पे ऐसे रखना है और जो हमने मार्किंग की है उस मार्किंग के ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा गैप रखना है, लगभग एक पैर से ज़्यादा ही रखें, एक पैर से कम नहीं रखना है आपको, एक या दो पैर का आप रख सकते हैं। गैप थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो भी चलेगा, बहुत अच्छा लगता है। और बस इसी तरीके से रखते हुए हमने इनके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो ये लीजिए, मैंने सारी पट्टियाँ यहाँ पर अटैच कर ली हैं। अब हमने ये कपड़ा ऐसे मोड़ना है और फिर इसके ऊपर ऐसे पलट देना है और जो हमने अभी सिलाई लगाई है उस सिलाई को हल्का सा दबाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे।
तो यहाँ पे आपको फिनिशिंग के साथ में ये सिलाई लगा लेनी है और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद में अब हम इसको नीचे की तरफ ऐसे पलट देंगे, ये देखिए। और अब हमने यहाँ पर इस, इसके ऊपर सिलाई लगानी है। यहाँ पर ये देखिए, नीचे सिलाई नहीं लगानी है, ऊपर यहाँ पर फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेनी है। देखिए हमारी फिनिशिंग वाली सिलाई भी लग चुकी है और ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके से रेडी हो गया है। अब यहाँ पे हम इसमें मोती अटैच करेंगे। तो यहाँ पे मैं मोती अटैच करके और फिर मैं आपको ये पहन के भी दिखाती हूँ कि पहनने के बाद में ये कैसा लगेगा। तो लीजिए, ये मैंने इसमें मोती अटैच कर लिए हैं तो कितना सुंदर और ब्यूटीफुल हमारा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। आप इस डिज़ाइन को अपनी स्लीव पे भी बना सकते हैं। देखिए स्लीव पे पहनने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखेगा। मैं आपको स्लीव पे लगा के दिखाती हूँ। बहुत ही खूबसूरत लगेगी स्लीव भी और आप इसे अपने प्लाजो के ऊपर भी बना सकते हैं। मैंने इसको अपने प्लाजो के ऊपर बनाया है और ये प्लाजो पहनने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप देख सकते हैं कितना सुंदर और ब्यूटीफुल लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.